हेलो प्रेंट्स, वेलकम तो माइ चैनल, तर्टेश्क्ति पे प्रेंट्स गर्मिया आते ही हर घर में आमकी हर राय्ट की बारायटी बनने शुरू हो जाती है तर्फेंे आम, पतरीं, जो भी हो लेकिन आम तो गर्मियों में आता ही है अगर've मेंगो मिलक शेक बनाने के लिए मैंने लिया है आम का Pulp प्यूरी कर लिया है मैंने आम को एक कप Kप जितना आम का Yuri है उसके साथ लिया है वैनिला आइस्क्रीम का तीन कप तीन कप वैनिला आइस्क्रीम बन कप मैंगो प्यूरी उसके साथ है छोटे कटी हुए आम छोटे और थोड़े बहुत आइस्क्रीम फट्टा-फट मिक्शर में हम सारी चीज एड़ करते थे हैं मैंगो प्यूरी वैनिला आइस्क्रीम अगर अवोइट करते हैं तो उसमें एड़ कर सकते हैं मिल्क और शुकर और थोड़े आइस्क्रीम खट्टा-फट इसे हम ब्लेंड कर देंगे के ब्लेंड होने के बाद हमरा मैंगो मिल्क शिक रेड़ी है बस इसे सव करते हैं बॉटम में एड़ करेंगे थोड़े आइस्क्यूरी किवप्स उसके उपर एड़ करना है तो आप कर सकते हैं नहीं करना है तो आप मत कीजिए दो आइस क्यूब्स, अल्राडी चेड है हमारा मैंगो मिल्कशिक, और फिर हम ग्लास में भरेंगे मैंगो मिल्कशिक, उसके उपर हम थोड़ा सा आइस क्रीम रखेंगे, और थोड़े से मैंगो क्यूब्स, तो रड़ी है हमारा मैंगो मिल्कशिक, तो फ्रिंट्स, चेडपट से रड़ी होने वाला हमारा मैंगो मिल्कशिक, इस आइस क्रीम रड़ी है, बहुत ही मस्त, पेच्टी, ठंडा और सुपर, गर्मियों में बहुत ही अच्छा रहता है यह पेच्टी, यह मेरा चैनल थर्थीस रसीपी, लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राब कीजिए, सब्सक्राब करने के बाद बल अकन जरूर फिल्क कीजिए, ताकि ऐसे ही मेरी वीडियो जल से जल आप तक पहुच पाए, तक यू